Hi I am Ankur. मुझे ये एसिड बेस क्या है समझ ही नहीं रहा। चलिए हम सब मिलकर कोशिश करते हैं ये समझने की। कुछ चीज़ें खट्टी लगती है, यानी सोर टेस्ट करती है, जैसे कि नींबू, दही, इमली, टमाटर, संतरे, मौसम्बी। ये हमें पता चलता है हमारी टंग पर मौजूद कई छोटे छोटे सेल्स की वजह से, जो हमें अलग अलग तरह की टेस्ट के बारे में जानकारी देती हैं। जैसे कि हमारी टंग के एकदम अग्रभाग में, in front of our tongue we can taste sweet and salty. हमको स्वीट और सॉल्टी के बारे में टेस्ट आती है। हमारी टंग के सेंटर में भी हम स्वीट टेस्ट को जान सकते हैं। उसी तरह से हमारे टंग के दोनों साइड्स में हमको खट्टी चीज़ों की टेस्ट लगती है, यानी कि सौर। हमारी टंग के पिछले साइड में हमें कड़वाहट जैसी टेस्ट समझ में आती है, यानी कि बिटर टेस्ट। एक स्वीडिश साइंटिस्ट अरेनियस ने अठारह में, यानी कि 1884 में एक डिस्कवरी की, जिसके हिसाब से जो चीज़ पानी में घुलने के बाद H plus ions बनाती है उसे उसने एसिड कहा, और जो चीज़ पानी में घुलने के बाद OH माइनस आयन ज़्यादा तरीके से बनाती है उसे आरेनियस ने बेस कहा। अगर कोई पदार्थ एसिड है तो वो ब्लू लिटमस को रेड लिटमस में बदल देगा, और अगर कोई पदार्थ बेस है तो वो रेड लिटमस को ब्लू बना देगा। एसिड और बेस मेजर करने के लिए एक स्केल का इन्वेंशन हुआ। उस स्केल को कहा जाता है पीएच स्केल, जो कि हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन और हाइड्रोक्साइड आयन कॉन्सेंट्रेशन को मेजर कर सकते हैं। हर पदार्थ की पीएच अलग होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे स्टमक के गैस्ट्रिक एसिड की पीएच एक के नीचे होती है और नींबू की पीएच दो से तीन के बीच में, टमाटो की पीएच चार से पाँच के बीच में होती है। समुंदर के पानी की पीएच आठ होती है। जो अमोनिया हम यूज़ करते हैं, अमोनिया की पीएच नौ के ऊपर होती है। जब पीएच सात के नीचे होती है उसे एसिडिक पीएच कहा जाता है। जब सात होती है तो न्यूट्रल कहा जाता है।
ये पीएच स्केल 1 टू 14 के अंदर रेंज करती है। एक से 6.99 तक एसिड्स होते हैं, सात न्यूट्रल पीएच होती है और 7.01 से लेकर 14 तक means from 7 above 7 up to 14 bases को मेजर किया जाता है। ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो पानी में घुलने के बाद H plus ion के साथ Cl minus ion भी छोड़ता है। और ये है सल्फ्यूरिक एसिड जिसे हम तेजाब कहते हैं। ये है एसिड। एसिड का मतलब जो सब्सटेंस जिसकी पीएच सात के नीचे है। एसिड्स तीन तरह के होते हैं, उनके सोर्स पर डिपेंड है तो नेचुरल और मिनरल एसिड, कॉन्सेंट्रेटेड और डाइल्यूट एसिड और weak and strong acids. Acids की कई प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि एसिड्स कोरोसिव होते हैं, acids good conductors of electricity होते हैं, एसिड की पीएच वैल्यू हमेशा सात के नीचे ही रहती है। जब एसिड मेटल के साथ रिएक्ट होते हैं तो वो हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, एसिड सोर टेस्ट करते हैं, यानी कि खट्टे लगते हैं।
अब सवाल उठता है कि बेसेस क्या है? What are the bases? ये ग्लास प्लेट में एक सफ़ेद पाउडर रखा है जो कड़वा लगता है, यानी बिटर लगता है, जिसे कि हम सोडा कहते हैं। ठीक ऐसे ही अमोनिया, साबुन और बोरैक्स भी कड़वे लगते हैं, जो कि हम टंग के सबसे पिछले हिस्से में टेस्ट करते हैं। तो a base is a substance having pH higher than 7. Base दो तरह के होते हैं, पानी में सोल्यूबल और पानी में इनसोल्यूबल, मतलब सोल्यूबल बेस और इनसोल्यूबल बेस, और दूसरी तरह के स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस। ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, जो पानी में घुलने के बाद OH माइनस आयंस बनाता है। ये कुछ स्ट्रॉन्ग एसिड और बेसेस की लिस्ट है। ये है properties of bases and acids, जिन्हें कि आप पॉज करके देख सकते हैं। अब देखते हैं एसिड और बेस जब एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो सॉल्ट बनाते हैं जो कि न्यूट्रल होता है। जैसे कि जब strong acid hydrochloric acid react होता है स्ट्रॉन्ग बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तब वह बनाता है सॉल्ट सोडियम क्लोराइड, जिसे कि आप आगे की रिएक्शन में देख सकते हैं।